पश्चिम बंगाल हो या महाराष्ट्र या फिर बिहार, देश के अलग अलग हिस्सों में जुमे के दिन नमाजियों को लॉकडाउन तोड़ते हुए पकड़ा गया। मौलानाओं को समझाया गया, लेकिन घर में ही इबादत करने की बात कोई समझने को तैयार नहीं है। अधिकतर लोग लॉकडाउन की धज्जियां उड़ाते हुए नजर आए।
बीमारी खत्म हो जाए उसके बाद पढ़िए, कोई नहीं रोक रहा आपको।
देश में लॉकडाउन लागू है, लेकिन कुछ लोग हैं जो बार बार समझाने पर भी मानने का नाम नहीं लेते। कुछ हैं जिनके कानों में जूं तक नहीं रेंग रही, जिनको किसी आदेश के पालन करने से कोई मतलब नहीं। प्रधानमंत्री की बातों को ये लोग सिरे से खारिज करते दिखते हैं और ऐसा लगता है जैसे देश इस वक्त जिस समस्या से जूझ रहा है, इन लोगों को उससे कोई लेना देना नहीं। शुक्रवार का दिन था, यानी जुम्मे का दिन। बार बार समझाया गया है कि घर में ही नमाज पढ़ें, घर पर ही इबादत करें, लेकिन इन लोगों को शायद ना अपनी जान की फिक्र है और ना ही दूसरों का ख्याल। बीते हफ्ते तस्वीरें मुर्शिदाबाद से आई थी, वहां लोगों को समझाया गया था और इस हफ्ते हुगली के पास तालदांगा की ये तस्वीरें हैं जहां करीब 60 लोग मस्जिद पहुंचे और लॉकडाउन की धज्जियां उड़ाने का ही काम किया। कोई पैदल निकल रहा था, कोई बाइक में, तो कोई पूरे समूह के साथ। पुलिस लोगों के साथ साथ मौलवी साहब को भी समझा रही है, लेकिन मौलवी साहब की भावभंगिमाएं तो यही बता रही है कि उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ रहा। इससे पहले याद कीजिए कि पश्चिम बंगाल के ही मुर्शिदाबाद में पिछले हफ्ते ऐसी ही घटना सामने आई थी। बीते हफ्ते यानी शुक्रवार को मुर्शिदाबाद में सैकड़ों की संख्या में लोग एकजुट हुए थे और नमाज अदा की थी। इस दौरान लोगों ने न मास्क पहन रखा था और न ही हाथ में ग्लव्स पहने थे। इतना ही नहीं, मुर्शिदाबाद में जुमे की नमाज अदा करने के लिए इकट्ठा हुए लोगों ने सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों की भी जमकर धज्जियां उड़ाई थी। पश्चिम बंगाल का मुर्शिदाबाद अल्पसंख्यक बहुल जिला है। यहाँ की गोपीपुर मस्जिद में जुमे की नमाज के लिए बड़ी तादाद में लोग इकट्ठा हो गए और यहाँ भी मौलवी को समझाया गया।
इमाम साहब, ये लास्ट वार्निंग है, ठीक है? ये सीरियस लास्ट वार्निंग है, ठीक है? आज के बाद ऐसा नहीं होना चाहिए। आप बोलिए इसको यहाँ से बोलिए कि घर में सब नमाज पढ़ेगा, यहाँ नहीं आए। कल से ये बंद रहेगा, 4-5 जन पढ़िए बस, यहाँ कोई नहीं आए।
अब सिर्फ पश्चिम बंगाल ही नहीं, महाराष्ट्र के परभणी में भी लॉकडाउन का उल्लंघन कर नमाज पढ़ने के लिए 27 लोग जमा हुए, जिन्हें पुलिस ने मौके पर पकड़ लिया। इसमें से 6 नाबालिग हैं, उन्हें घर भेज दिया गया। अन्य 21 लोगों के खिलाफ लॉकडाउन के उल्लंघन का मामला दर्ज करने की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। परभणी के सेलू शहर में यह घटना घटी है। सेलू के फूले नगर के कमरे में नमाज पढ़ने के लिए 27 लोग जमा हुए थे। साथ ही अनाज की भरी हुई 4 बोरियां भी यहां से पुलिस ने बरामद की है।
बिहार के दरभंगा से भी ऐसी ही तस्वीरें सामने आई। लहरिया सराय थाना क्षेत्र के फैजुल्ला खां मोहल्ले में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब जुमे की नमाज पढ़ने के लिए कुछ नमाजी मस्जिद पहुंच गए और मस्जिद का दरवाजा खोलने के लिए जिद करने लगे, जिसमें मस्जिद प्रबंधन के लोगों ने सरकार का हवाला देते हुए दरवाजा खोलने से इनकार कर दिया तो नमाजियों को यह बात नागवार गुजरी, जिसके बाद वहां मारपीट भी होने लगी।
खान चौक पे लहरियासराय थाना अंतर्गत एक मस्जिद है जो लॉकडाउन के कारण वहां पर सामूहिक रूप से नमाज अदा करना पहले से बंद है। आज कुछ लोग वहां पर पहुंचे और उन्होंने स्थानीय इमाम के साथ में दुर्व्यवहार किया, उनको मस्जिद खोलने के लिए कहा गया। इस पे थाना को सूचना मिली तो थाना तुरंत वहां पहुंचा था। उनके बयान पे 3 नामजद अभियुक्त के विरुद्ध एफआईआर दर्ज की जा रही है। जल्दी इनके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
हुगली से लेकर मुर्शिदाबाद तक और परभणी से लेकर दरभंगा तक कोरोना काल के सामने आ रही ये तस्वीरें बड़ा सवाल उठा रही है। देश कोरोना को हराने का संकल्प ले चुका है, लेकिन ये तस्वीरें उस संकल्प को कमजोर करने वाली है। और अगर लॉकडाउन का सम्मान नहीं होगा तो फिर कोरोना से घमासान में जीत कैसे मिलेगी? Bureau report, Zee Media.
Nashik, Jamtara, Bandra और देश के कई हिस्सों में लॉकडाउन के बीच खराब होते हालात सामने आए, जिनमें अधिकतर जगहों पर लोग बेवजह लॉकडाउन का उल्लंघन करते हुए नजर आए। तो वहीं मजबूरियां आम लोगों के और लॉकडाउन के आदेश के बीच आ रही हैं।
नासिक में लॉकडाउन का उल्लंघन, जामताड़ा में बेवजह बाहर घूमते लोग, बांद्रा में लॉकडाउन के खलनायकों की अदृश्य भीड़, भूख प्यास के आगे सोशल डिस्टेंसिंग बनी चुनौती। देश के अलग अलग हिस्सों से आती ये तस्वीरें लॉकडाउन के बीच खराब होते हालात की तस्दीक भी करती हैं और कई जगहों से लोगों की वो भीड़ भी सामने आ रही है जहां लोग बेवजह ही घर से बाहर निकल रहे हैं और फिर पुलिस उनको सबक सिखा रही है। Zee News मजबूरी में फंसे लोगों तक भी पहुंचा और उस भीड़ तक भी पहुंचा जिनके जिद्दी रवैये को पुलिस डंडे के सहारे ठीक कर रही है। नासिक में लॉकडाउन का उल्लंघन देखने को मिल रहा है। गोदावरी के रामकुंड में डुबकी लगाने के लिए युवकों की भीड़ देखने को मिली। सिंचाई के पानी के लिए गंगापुर डैम का पानी गोदावरी में छोड़ा गया था, इस कारण गोदावरी का जलस्तर अचानक बढ़ गया। इस वजह से लक्ष्मण कुंड में भी पानी भर गया था। लेकिन लॉकडाउन का उल्लंघन करके कुछ युवा दोपहर 3 बजे गोदावरी नदी के बढ़ते जलस्तर को देखने आए और कई युवा डुबकी लगाकर स्नान करते देखे गए। रामकुंड में कोई सुरक्षा रक्षक और पुलिस उस समय पर मौजूद नहीं थी। जामताड़ा में बेवजह सड़कों पर निकलने वालों से पुलिस अनोखे तरीके से निपट रही है। पहले पुलिस बेवजह निकलने वालों पर डंडे बरसाती थी, लेकिन अब डंडों की जगह गले में कागज की तख्तियां टांग दी जा रही है। इन तख्तियों में लिखा है, हम नहीं सुधरेंगे, हम समाज के दुश्मन हैं। इन स्लोगन्स लिखी तख्तियों को पकड़कर उनकी तस्वीरें खींची जा रही हैं और उन्हें चौक चौराहों पर खड़ा कर दिया जा रहा है।
2-3 दिन पहले तक जो है 18 केस हुए थे, अभी फिर पिछले 2-3 दिन में और भी केसेस दर्ज किए गए हैं। तो कार्रवाई तो मुख्य रूप से FIR ही वहाँ होता है। जो बेलेबल केस है उसमें बेल दिया जाएगा, जो बेलेबल नहीं है उसमें अरेस्टिंग होगी, अरेस्टिंग होने के बाद उसको फॉरवर्ड किया जाएगा जेल। यही कार्रवाई होती है, मुख्य रूप से यही कार्रवाई है।
बांद्रा में जुटी भीड़ की शक्ल में लॉकडाउन के खलनायकों की तस्वीर तो पूरे देश ने देखी, लेकिन मुंबई में लॉकडाउन के खलनायकों की एक अदृश्य भीड़ भी है। छोटी छोटी संख्या में लॉकडाउन के नियमों की धज्जियां उड़ाने वाले इन खलनायकों के पास एक हथियार होता है, और वो हथियार है कोई झूठा बेतुका सा बहाना, जिसके जरिए उन्हें बस घर से बाहर निकलना है। मुंबई पुलिस कई ऐसे लोगों को बेनकाब कर रही है। इन तस्वीरों में देखिए कि कैसे इन लोगों की भीड़ जमा है और ये बेतुके बहाने बना रहे हैं।
तस्वीर में आपको दिखा रहा हूँ मुंबई के वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे की विले पार्ले के पास। आप देख सकते हैं कि गाड़ियों की कैसी कतार लगी हुई है। कई गाड़ियां तो इसमें इसेंशियल सर्विसेज की हैं, लेकिन कई गाड़ियां यहाँ पर बिना किसी वजह के, बिना किसी कारण के भी यहाँ पर आ गई। पुलिस जो है लगातार ऐसे लोगों से पूछताछ करती है, उनसे जो है बाहर निकलने की वजह जानती है और उसके बाद में जो लोग वजह बताते हैं, कई बार वो वजह आपको हंसाएंगे तो कई बार उन वजह से आपको जो है गुस्सा भी आएगा।
महाराष्ट्र के सूखा प्रभावित उस्मानाबाद जिले में अप्रैल के महीने में पानी की किल्लत होने लगी है। उस्मानाबाद के कोलेवाड़ी गांव में लोगों को पानी के लिए 8 दिन राह देखनी पड़ती है। लॉकडाउन के चलते पानी के लिए जिला प्रशासन के टैंकर पर ग्रामीण निर्भर हैं, लेकिन टैंकर के सामने पानी के लिए लोगों की भीड़ सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने में नाकाम है। कोलसेवाड़ी में सुबह टैंकर आता है तो उसके लिए कोई कतार नहीं लगती, लोग एकदम से इकट्ठा हो जाते हैं। पेयजल के लिए लोगों की भीड़ टैंकर के नजदीक लगातार इसी तरह से इकट्ठी होती दिखती है। अब लॉकडाउन के उल्लंघन की जो तस्वीरें हमने देखी, उसमें अधिकतर जगहों पर लोग जानबूझकर भीड़ लगाते नजर आ रहे हैं। हालांकि पुलिस ऐसे लोगों को सबक भी सिखा रही है, लेकिन मुश्किल यह है कि कई लोग समझने को तैयार नहीं कि लॉकडाउन का संकल्प ही कोरोना को हराने का विकल्प है। Bureau report, Zee Media.